नमस्कार नमस्कार दोस्तों मैंने क्लेश जेन हिंदी चेस पेस इनचल पर आप सभी का हार्ट दे कमने दन करते हूं दोस्तों आजर बजान में होने वाला फेमस चेस्ट टोर्नमेंट वुगार गशिमो मैमोरियल टोर्नमेंट शुरू हो गया है इस बार भारत के डी में पराजित करते हुए शांदार शुरुवात की लेकिन हाला कि उसके बाद उन्हें लगातार दो हार का सामना करना पड़ा है तो आज दूसरा दिन रहेगा तो देखींगे आज कैसा वह मुकाबला खेलते हैं लेकिन वह मुकाबला जो रिचर्ड रापोर्ट के साथ उन् कि पहले इस जीत के बाद उनको अजार अरवेजान के मामेदो राुफ तो नहीं मामेदो राु छी फ्राजित का सामना करना पड़ा और उसके बाद फ्रांस के वोजे हो पॉंस से उनको हार का सामना करना है बड़ा हला कि वोजे हो पॉंस वाला गिम बहुत ही क्रिटिकल गिम था वहां पर कुछ भी हो सकता था तो आये चलते हैं और देखते हैं यह मुकाबला जिसमें गोकेश ने जीत दर्स की थी यहां पर जो रेटिंग ल खेलने की बजाए ए5 खेलने की बजाए नाइट सी 3 खेला यहां पर दाइट सी 3 वद्वरेशन का चुनाव किया यहां पर रिचर्डे नाव यहां पर विशप जी-4 मेंन लाइन है एच 3 जिसके आप विशप को चुनावती देते हैं कि इस से पहले कि आप अपना स्टुक् काझे यहां पर पर दित्री अपने फी स्क्राइस को डेवल उडप करते हुए नाीट आता है डी 7 और यह बैससा दित्र कॉर्षप ऑफ 2 आ जा सकता था जहां पर 27 फीला जाता है जहां पर कवीं day Этот के जी 7 पर प्रेशर रखाजा धाय यह लाइन है कि आप development की तरफ जाते हैं लेकिन यहाँ पर a3 खेला और शायद बिशप b4 को रोक रहे हैं शायद future के लिए b4 की तैयारी है तो यहाँ पर a3 खेला रिचार रापोर्ट ने जो की काफी कम खेला जाता है गोकेश ने जवाब दिया यहाँ पर knight gf6 निकाला इन्ह बिशप e7 है development की तरफ g6 किया गया है बिशप d6 खेला गया है मतब तीन चार चाल तो बिशप के बेसिकली खेले गया है या queen a5 तोड़ा हट के खेला गया है लेकिन कभी भी इस पोजिशन पर किसी ने भी h5 नहीं खेला था जो की गोकेश ने खेला आप h5 का संदेश भी हो सकता था बिशप d6 डैपलप किया और अब रिचर्ड ने यहां पर कैसल कर लिया अनलेसिस समझ में आता है कि यहां पर बिशप e3 यहां पर डायरेक्ट d4 भी एक अच्छा मोव होता है उन्होंने कैसल किया और यहां पर गुकेश ने बोला कि ठीक है बाई चाहते है हम यही थे लीजिए h4 आ गया रिचर्ड ने जीफोर कर दिया लेकिन जीफोर करने से डेफिनेटली जैसे यह पाउन आगे बढ़ता है आप देखिए f4 का स्क्वेर जो है वह कम जोर पड़ चुका है बिशाप यहां पर जरूर है लेकिन देखते हैं कि कुकेश आगे क्या और अभी देखिए उसने f4 का जो स्क्वेर था और यह पूरा जो डायोगनल था इस पर बहुत जबर्जस प्रेशर जो हो क्रियेट कर लिया c3 करके यहां पर रिचर्ड ने कहा कि हम इस पोजिशन को तोड़ते हैं c5 किया यहां पर को केश ने सपोर्ट दिया कि नहीं पॉ और यहां पर शायद कुईन जी टू बेटर हो सकता था लेकिन रिचर्ड थोड़ा जाद ही दूर चले गए क्वीन एच वन लेके चले गए ओके कंटिनू किया यहां पर नाइट जी सिक्स तो अभी आप देखिए जो f4 का स्क्वार है वो पूरी तरह से एक प्रकार से सरें कर रहे हैं लेकिन बदले में आपको f4 जो हो पूरी तरह से मिल जाने वाला है यहां पर अच्छा यहां पर बिशप इंटू 5 मारा जा सकता था और इस तरह यह मैच चलता अगर 95 25 होता तो ब्लैक ही बेटर है यहां पर अगर बिशप f3 करके खेलेंगे तो रुग बीट भी फाइन है यहां पर बेटर जो है वह ब्लैकी है लेकिन गुकेश ने यहां पर यह एकसेप नहीं किया नहीं मारा पॉन उन्होंने नाइट h7 खेल दिया यह जो नाइट है वह जी 5 से भूंके आ जाएगा यह कुकेश की एबिल्टी है वह बहुत अच्छा खेलाते हैं मैनु अब यह पॉजिशन में पॉन तो दे दिया है लेकिन आगा कर अभी भी देखो तो ना यह कुईन एक्टिवेट खास हुआ नहीं है यह बिशाप अकेला तो कुछ नहीं कर सकता उपर से अब यह रूप भी एक्टिवेट हो रहा है तो यहां पर गोकेश खेलते हैं नाइट जी फाइफ बी फॉर किया गया ताकि वह प्रेशर जो है वहां से खतम हो आजए बिशप जी सिक्स वगरे अगर खिलते तो यहां पर एफ जी सिक्स से जो है बिशप पर वापस सपोर्ट आ जाता तो वह कोई इशू नहीं था तो उन्होंने बी फॉर किया नाव गोकेश न है वह लग कि अभी फाइल जो है वह उसको ओपन कर लेते हैं नाइट एफ फाइफ तो कुईन पर अटैक तो कुईन एफ सेवेन यहां पर नाइट सी सिक्स तो इसको रुक कोई बचाया से नाव किंग इवन भागे यहां पर तो नाव एफ इन्टु एफ यहां पर और और कि जब तक इनका जो भी अटैक है थोड़ा सा जो काउंटर अटैक आ रहा है वह रुख जाए नाइट सी फाइफ के बाद यहां पर गोकेश ने बड़ी शांदार चाल खेली रुक इन्टु सेक्रिफाइज यहां पर लोग इंटु सी फाइफ एक्षेंज सेक्रिफाइस कर है इंजन अनलेसिस में बताता है कि यहां पर कुईन बीफाइफ ज्यादा बेटर होता क्योंकि कुईन बीथरी जा रहा था पर कुछ इतना असान ही से नहीं दिखता है आपको कभी भी कुईन सी फाइफ किंग बीथरी इस तरीके से मैच चलता मैच पर क्या हुआ हुआ है यहां पर यहां पर फाइदा बस क्या हुआ पूरी प्रोसेस पर कि वाइट का जो किंग था वह खराब इस तिमनी रह गया काफी ठीक था कि सिती में जो है वह पहुंच गया था ओके कुईन डीशिक्स खेला यहां पर तो नाओ कुईन डीशिक्स पर उन्हों अपना रूप यहां पर लग रहा था कि शायद यह ड्रॉइस हो सकता है थोड़ा सा बल्कि यह किंग की सिक्यूर्टी थोड़ा सा देखने पड़ेगी अगर यह रूप वगर एक्टिवेट हो गया अलग कि यह किंग अभी भी बहुत खराब था अच्छा आप इसके बाद क्या होता है ग कि रिचर्ड रापोर्ट को लगता है कि शायद हो मैं जीत सकते हैं कुइन सी टू कुइन सी थ्री एक्शेंज के लिए उफर किया उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया अगर एक्सेप्ट करते फॉर एक्जामपल यह पोजीशन इस तरह से गेम चलता हो यह भी आक्शली एक् तो कुइन ए-2 खेला और उनके पास एक पास पॉन रहेगा ब्लैक के पास कुइन ए-2 खेला रुक सी वान कुइन बी-4 रुक सी फोर और फॉन बी-6 और यह वह मोमेंट यहां पर आया रुक सी शिक्स आया कुइन बी-8 कि ऐसा लग रहा था कि रिचर्ड लगातार दबाव बनाने के कोशिश कर रहे है रिचर्ड ने यहाँ पर डिसाइड किया रुक C4 गए गुकेश ने यहाँ पर खेला कि फाइफ यहां पर रिजाइन करना पड़ गया आप देख सकते हो और इसके बाद आपके पास दो नाइट है कुई अकेला है और गेम जो है वो नहीं बच पाएगा यहां पर किंग एफ वगर रही जो है वह खेलना पड़ेगा और उसके बाद भी लगाता चेक के चलते हो कि तो एक टरीव जो जो है वह नहीं आरा रहा है नग्र शेक आएगा और आपके बाद जगह है नहीं आपको यहां जाना पड़ेगा रहा यहां उनना पर रही पेश्ट राप टार रहे रहें और उनके विकेश्स का यह बताती यह इंग कि जब धी कूपकर दिगिश्ट प्रामक होने की कोशिश करते हैं उसके बाद जो है खेल वाकई काफी मुस्किलों में जो है वो आपोनेंट को डाल सकते हैं चाहे वो फाब्यानों करवाना हो हमने देखा है उनके खिलाब कैसे उलम्प्याड मनों ने जीत दर्स की थी तो क्रिटिकल करके गेम को वो बड़े स आपको पसंद आएगा पसंद आएगा तो लाइक शियर और सब्सक्राइब करना ना भूले है देखते रहे हैं जाहें दोस्तों